हेलो एवरीवन, Rekha Recipe में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ Aloo ka Haluwa. इसको मैं बहुत ही इजी तरीके से बनाऊंगी और बहुत ही जल्दी और झटपट बन जाने वाली रेसिपी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले तीन आलू को उबाल कर इस तरह से क्रश करके रख लिया है, देख सकते हैं। पैन गरम करेंगे। पैन के गरम होते ही यहाँ पर मैंने एक कप घी लिया है, छोटा वाला कप है। तो घी डालते समय थोड़ा सा घी बचा लेंगे, उसको हम बाद में यूज करेंगे। घी को गर्म होते ही उसमें हम आलू डाल देंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं आलू को मैंने पूरा नहीं मैश किया है, थोड़ा-थोड़ा टुकड़ा रखा है। इससे क्या होगा कि हमारा आलू अच्छे से घी में भुनेगा। अगर आलू को आप एक साथ पूरा तोड़ देंगे तो ठीक से नहीं भुनाएगा, और ऐसे थोड़ा-थोड़ा अगर पीस-पीस रहेगा तो इससे आलू अच्छे से भुनाता है और घी का स्वाद अच्छा आता है। तो इसको अब घी में डालने के बाद इसको ऐसे चलाते हुए तोड़ेंगे। आप देख रहे हैं मैं कैसे तोड़ रही हूँ। इस तरह से तोड़ते रहें, चलाते रहें। आलू को कलर चेंज होने तक भूनें। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं कैसे तोड़ रही हूँ। बस इसको इसी तरह चलाते हुए यहाँ पर देखें आलू सारा मैश हो गया है। यहाँ तक भूनते हुए आपको आलू का कलर चेंज हो जाएगा। जब तक आलू पूरा मैश होगा तब तक आलू अच्छे से घी में भून चुका होगा। अब यहाँ पर हम डालेंगे थोड़े से ड्राई फ्रूट्स। ये अपने आप इसको स्किप कर सकते हैं अगर आपको पसंद नहीं है तो। तो मैंने यहाँ पर थोड़े से काजू और किशमिश डाले हैं। बस इसको एक मिनट और चलाएंगे। एक मिनट के बाद यहाँ पर हम डालेंगे आधा कप दूध का। आप कप का मेजरमेंट अपने हिसाब से करें। यहाँ पर आप देख सकते हैं जितना Aloo ka Haluwa है पूरा उसमें डूब गया है दूध में, इतना दूध डालें। आलू को दूध में भी पकना है तो दूध को तब तक चलाते रहें जब तक सारा दूध सूख ना जाए। उसके बाद यहाँ पर इलायची क्रश करके डालेंगे। मैंने यहाँ पर दो तीन इलायची क्रश कर लिया था। आप इलायची पाउडर है तो वो यूज करें, इससे खुशबू अच्छी आती है। बस जब तक आलू का सारा दूध सूख जाए उसके बाद इसमें चीनी डालेंगे। चीनी यहाँ पर मैंने एक चम्मच चीनी डाला है, बड़े वाले चम्मच से। अगर छोटा वाला चम्मच है दो चम्मच डालें। मीठा आप अपने अनुसार डालें।
बस इसको चलाते हुए थोड़ी देर बाद जो बचा हुआ घी था वो डाल देंगे। और यहाँ पर गैस को कम करके इसको लो मीडियम पर अच्छे से पकाएंगे जब तक सारा आलू ठीक से सूख न जाए। जो हमने घी डाला है वो अच्छे से हलवा से अलग होने, यहाँ पर देखें होने लगा है। और जब वो अच्छे से अलग हो जाए तो यहाँ पर हमारा हलवा बन के तैयार हो गया। आप देख सकते हैं। प्लेट में सर्व कर लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक प्लेट रखा और मैंने पहले ऐसे बॉल में हलवे को डाला, फिर इस तरह से प्लेट रख के उसको ऐसे पलट देंगे और फिर बॉल को हटाएंगे तो ऐसे जमा रहेगा। ऊपर से मैं एक काजू किशमिश ऐसे डाल देती हूँ और थोड़ा सा यहाँ पर मैंने पिस्ता रखा है। ये बस ऑप्शनल है, ये सब ज़रूरत नहीं है ये सब चीज़ों का। ये मैं प्लेटिंग कर रही हूँ इसीलिए डाल रही हूँ।
इस हलवे का आप व्रत में भी खा सकते हैं। पसंद आए तो लाइक करें।